दोस्तों total solution milan में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों आज का वीडियो एक EXPRO कंपनी का वन एम्पियर बारह वोल्ट का एडेप्टर के ऊपर है। ये डीसी एडेप्टर है दोस्तों। तो इसमें प्रॉब्लम है, इसका जो एलईडी लाइट है ग्लो नहीं कर रहा है, ये बिल्कुल डेड है। तो इसको देखेंगे पहले इसमें कुछ जला हुआ और फटा हुआ है कि नहीं। तो इसमें जला हुआ तो नहीं दिख रहा है, तो इसका बोर्ड तो सही है, लेकिन यहीं पे देखिए रजिस्टर जो सही दिख रहा है, लेकिन ये रजिस्टर सही नहीं है, ख़राब हो गया। क्योंकि इसमें देखिए जो मेन कंडेंसर है जो कि चार साढ़े चार सौ वोल्ट फोर पॉइंट सेवन माइक्रोफैराड का, ये कंडेंसर जो है दोस्तों थोड़ा सा फूल गया है। तो दोस्तों ये कंडेंसर फूलने से जो वोल्टेज है ये फ़िल्टर कर नहीं पाता है, उसके कारण बहुत सारा प्रॉब्लम आता है। तो मेरे पास अभी देखिए 4.7 400 वोल्ट का कंडेंसर है, यही को ए, इसी कंडेंसर को लगा के हम एक बार टेस्ट कर लेंगे। तो पहले कंडेंसर को लगाएंगे, उसके बाद जो है मल्टीमीटर से हम इसका जितना भी पार्ट्स है जो शॉर्ट हो सकता है उसको हम चेक करेंगे। उसके बाद हम इसमें लाइन देके देखेंगे क्या क्या प्रॉब्लम इसमें आता है और उसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों अक्सर ये जो है एडेप्टर ख़राब हो जाता है जो कोई भी, तो आप उसको अगर ध्यान से रिपेयर करते हो तो बहुत ही आसानी से ये हो जाता है। अगर इसमें चॉपर जो है ड्राइवर वो अगर ख़राब ना हो तो तो बहुत ही कम ख़राब होता है, लेकिन वो ख़राब होने से आपका ये जो एडेप्टर रहता है ये सही नहीं होगा, क्योंकि वो नया वाला चॉपर लगाना पड़ेगा उसको देख के वोल्टेज को सही पाने के लिए। इसीलिए चॉपर ख़राब होने से ये रिपेयर हो नहीं पाता है, सेम बोर्ड से उठा के लगाना पड़ेगा उसके बाद ही। तो देखिए रजिस्टर को हम चेक करते मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड में रख के, तो देखिए ये बिल्कुल ख़राब है। अभी इसका डायोड जो है वो डायोड को भी हम चेक कर लेंगे मल्टीमीटर को सीधा और उल्टा पकड़ के। और इसका जो रजिस्टर है दोस्तों वो 22 ओम का रजिस्टर लगा हुआ है। तो देखिए इसमें कोई भी शॉर्ट हमको दिख नहीं रहा है। अभी ट्रांजिस्टर जो है छोटा वाला वही पे रहता है, एल चार सौ इकतीस का रहता है, जो फीडबैक के लिए काम करता है ऑप्टो कपलर के पास, उसको भी चेक कर लेंगे। इस साइड में देखिए रजिस्टर जो रहता है लगभग हंड्रेड के का, आ, देख लेते हाँ, इसमें 105 के का दिखा रहा है। तो थोड़ा वैल्यू का अंतर हो सकता है मल्टीमीटर में, एक एक मल्टीमीटर में कुछ अलग अलग दिखाता है थोड़ा सा।
अभी ये वाला जो ट्रांजिस्टर है दोस्तों, ट्रांजिस्टर या मॉसफेट होगा, इसमें नंबर कुछ ठीक तरह से दिख नहीं रहा है, तो इसको एक बार चेक कर लेंगे ये शॉर्ट है कि नहीं। तो ये अगर शॉर्ट नहीं रहता है तो बिल्कुल जो है ये हमारा एडेप्टर सही हो जाएगा। तो देखिए इसमें वैल्यू तो कुछ दिखा रहा है, एक साइड में थोड़ा सा ज़्यादा दिखा रहा है, मतलब ज़्यादा दिखाने से वो ख़राब रहता है, लेकिन बोर्ड में लगा लगा रहते हुए हम सही से चेक कर नहीं पाते, क्योंकि बोर्ड से उठा के ही हमको पार्ट्स को चेक करना पड़ता है। लेकिन फ़िलहाल हम बोर्ड में ही चेक कर लिया और इसमें शायद कोई भी ख़राबी नहीं है, बोर्ड का ओम सी दिखा रहा है। इसमें थोड़ा सा हमको ड्राई सोल्डर दिख रहा है, तो हम इसको अच्छे से आयरन के मदद से इसको सोल्ड कर लेंगे तीनों पिन को। और बोर्ड में जो जो पार्ट्स हमको ड्राई सोल्डर दिखेगा उसको भी हमको जो नया से सोल्डर करना पड़ेगा दोस्तों। और दोस्तों मेरा चैनल का वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिए नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। मैं तरह तरह जो प्रोडक्ट रहता है उसके ऊपर वीडियो बनाता हूँ, जो भी आता है आ, हमको टाइम निकाल के आ, वीडियो हम बना देते हैं। हर एक चीज़ का तो टाइम नहीं मिलता है दोस्तों बनाने के लिए, क्योंकि बहुत सारा प्रोडक्ट आता है, उनमें से जितना भी हो सके हम आप लोगों के लिए वीडियो बनाते हैं। थोड़ा सा आप देखोगे तो आप लोगों का नॉलेज बन जाएगा, तो आप लोग बहुत अच्छे से रिपेयर कर सकोगे जो नया टेक्नीशियन है। तो इसमें देखिए जो भी ख़राब होता है वो हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे। अभी देखिए फ्यूज़ जो ख़राब है, फ्यूज़ तो फ़िलहाल टेन ओम का हमारे पास, बाईस ओम का हमारे पास नहीं है, तो हम क्या करेंगे उसको बाद में लगाएंगे। अभी हम एक वायर से हम जंपर कर देंगे, फ्यूज़ का काम बन जाएगा। चेक करने के लिए ऐसे ही होगा। और हमेशा सीरीज लैम्प का यूज़ कीजिए, सीरीज कनेक्शन में इसको चेक कीजिए, टेस्ट कीजिए। और सीरीज लाइन में आप 200 वाट का बल्ब भी लगाइए, उसमें बहुत ही अच्छे से आप काम कर सकोगे। 100 वाट का बल्ब लगाओगे तो उसमें थोड़ा सा समझने में प्रॉब्लम आ जाएगा जो नया लोग होता है। तो ये देखिए इसका मेन कंडेंसर हमने चेंज कर लिया, फ्यूज के जगह में हम वायर से जंपर कर लिया। फिर से एक बार टेस्ट कर लेंगे मेन कंडेंसर पे कंटिन्यूटी मोड में शॉर्ट है कि नहीं। तो इसका इनपुट सेक्शन में शॉर्ट नहीं है। अभी आउटपुट का जो कंडेंसर है उसमें हम चेक करेंगे तो आउटपुट में भी हमको शॉर्ट नहीं मिला है। अभी थोड़ा पीएफ इसमें लगा हुआ है, हम पीएफ का भी एक बार शॉर्ट चेक करेंगे। और ये 12 वोल्ट का जो जेनर डायोड लगा हुआ है उसको भी हमने चेक कर लिया।
अब इसमें ये देखिए पीएफ भी शॉर्ट हो सकता है क्योंकि मेन कैपेसिटर जो है वो फूल गया था। तो ये देखिए यहीं पे भी दो पीएफ है, ये भी कभी कभी ख़राब होता है, कम ख़राब होता है। इसको भी हम एक बार चेक कर लेंगे। तो देखिए ये पीएफ भी सही है। और एक चीज़ है, यहीं पे दो डायोड लगा हुआ है। देखिए दोस्तों, ये सुपर फास्ट डायोड होता है जो कि ड्राइवर के बाद ही लगाया जाता है इसमें स्विचिंग होने के बाद। तो ये डायोड को भी हम चेक कर लेंगे। ये भी कभी-कभी शॉर्ट हो जाता है तो एडेप्टर जो है आउटपुट में वोल्टेज नहीं देता है। तो ये बिल्कुल सही है। और एलईडी भी इसका सही है क्योंकि एलईडी ग्लो कर रहा है। और डायोड में दोस्तों एक साइड से वैल्यू आ, आना चाहिए और दूसरा साइड में आप नापोगे तो उसमें वैल्यू नहीं दिखाएगा। तो ये हमारा ट्रांजिस्टर या मॉसफेट बोलो, ये भी सही है। तो हम इसमें अभी सीरीज कनेक्शन करके चेक कर सकते। हमारा एडेप्टर जो है ये बिल्कुल अभी सही हो गया। इसमें जो कंडेंसर है वो फूलने के कारण आ, इसका जो है फ्यूज जो है उड़ गया था। तो ये देखिए इसमें जो है एलईडी ग्लो कर रहा है। अभी इसमें हम वोल्टेज नाप के देखेंगे। डीसी में जो फिल्टर करने के लिए, डीसी वोल्टेज को फिल्टर करने के लिए जो कंडेंसर हमने लगाया था मेन कंडेंसर, वही पे पहले नापेंगे क्योंकि हम हमने 400 वोल्ट का लगाया, पहले साढ़े चार सौ वोल्ट का था, तो उसमें वोल्टेज हमको थोड़ा सा नापना पड़ेगा। तो इसमें देखिए लगभग 300 के करीब दिखा रहा है, मतलब 400 वोल्ट का हमने लगाया है, बिल्कुल सही है, काम चल जाएगा। साढ़े चार सौ वोल्ट का लगा दो तो वो बहुत ही अच्छा होता है, 400 वोल्ट भी चलेगा इसमें। तो अभी ये देखिए आउटपुट में 12 वोल्ट दिखा रहा है। हमने मल्टीमीटर का प्रॉप को उल्टा पकड़े, इसीलिए मल्टीमीटर में नेगेटिव 12 वोल्ट दिखा रहा है। अब घुमा के हम इसको चेक करेंगे तो सही से दिखाएगा। है देखिए 12 वोल्ट दिखा रहा है। अब इसमें हम कुछ एलईडी लाइट इसमें लगा के देखेंगे कि हमारा ये एलईडी लाइट जो है ये ग्लो कर रहा है कि नहीं, तब जाके हम बोल सकते कि ये एडेप्टर बिल्कुल सही हो गया। ये बहुत सारा लाइट है इसमें और ये वन एम्पियर का जो एडेप्टर है दोस्तों 12 वोल्ट का। तो ये देखिए नेगेटिव और पॉजिटिव में हम दोनों वायर को टच करेंगे तो एलईडी ग्लो करना चाहिए। तो ये देखिए हमारा जो एलईडी है ये ग्लो करने लगा है, मतलब हमारा जो एडेप्टर है बिल्कुल सही हो गया। तो okay, thank you watching my video.